नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं हूं विवेक। दुनिया में फैले कोरोना वायरस के बीच वैक्सीन को लेकर गुरुवार को एक अच्छी खबर आई। जब इस दौर में कोरोना के सबसे ज़्यादा केस सामने आ रहे हैं, ऐसे में America के FDA यानी कि Food and Drug Administration ने कोविड-19 के इलाज के लिए पहले ड्रग Remdesivir को मंजूरी दे दी है। खास बात यह है कि यह दवा मरीज के बीमारी से उबरने के समय को औसत 5 दिनों तक कम कर देती है। यही दवा America के राष्ट्रपति Donald Trump को भी संक्रमण के बाद दी गई थी। कैलिफोर्निया स्थित गिलियड साइंसेज इस दवा को वेक्लुरी कहती है। इस दवा को अस्पताल में भर्ती मरीजों को आईवी के जरिए दिया जाएगा। America में इस दवा को आपातकालीन उपयोग के लिए अनुमति मिल गई थी और अब ये FDA approval लेने वाली पहली दवा बन गई है। इस दवा को लेने वाले मरीज की उम्र कम से कम 12 साल होनी चाहिए। मरीज का वजन कम से कम 88 पाउंड यानी कि 40 किलोग्राम होना जरूरी है। गिलियड के चीफ मेडिकल ऑफिसर ने एक बयान में कहा है कि हमारे पास कोविड-19 से लड़ने के लिए पर्याप्त ज्ञान और उपकरण है। ये दवा शरीर के अंदर मौजूद वायरस के ऐसे पदार्थ को रोकने का काम करती है जो वायरस को अपनी नई कॉपी तैयार करने में मदद करता है। Remdesivir को मरीज को देने से पहले कुछ टेस्ट की जरूरत होगी। इसके अलावा दवा के लेबल पर यह साफ लिखा हुआ है कि इसे मलेरिया की दवा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के साथ ना दिया जाए, क्योंकि इससे दवा के प्रभाव पर असर पड़ेगा। डॉक्टर पारसे ने कहा है कि Remdesivir को 50 देशों में मंजूरी या अस्थायी मान्यता मिल गई है। इसकी कीमत को लेकर विवाद है, क्योंकि अब तक किसी भी स्टडी से ये पता नहीं चल सका कि Remdesivir सर्वाइवल को बेहतर बनाती है। बीते हफ्ते विश्व स्वास्थ्य संगठन के नेतृत्व में एक बड़ी स्टडी सामने आई थी, जिसमें कहा गया था कि ये दवा अस्पताल में भर्ती मरीजों की मदद नहीं करती। हालांकि ये स्टडी पुरानी फायदा बताने वाली स्टडी के मामले में कम मजबूत थी और इसमें एक प्लेसबो समूह को शामिल नहीं किया गया था। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।